नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने Quarter3 Result की सीरीज चलते तो उसके अंदर आज jamna auto industry limited का Quarter3 का रिजल्ट आया। तो जमना ऑटो में मैंने पहले भी कॉल किया था, तो जब अपने 110 का टारगेट था तो वो टारगेट भी हिट हुए थे। तो अब इसमें जो उसका Quarter3 का रिजल्ट है उसके बारे में बात करते हैं। तो बेसिकली jamna auto industry किस सेगमेंट के अंदर है, ये ऑटोमोबाइल के कंपोनेंट जो बनते हैं उनके प्रोडक्ट्स का ये काम करती है। देख सकते हैं इस तरह के प्रोडक्शन का ये लोग काम करते हैं जमना ऑटो, ठीक है। नाम से ही बता, ऑटोमोबाइल्स के जितने भी प्रोडक्शन होते हैं, छोटे मोटे जो प्रोडक्ट्स होते हैं, क्योंकि एक पर्टिकुलर गाड़ी या कुछ भी वेंचर जो बनता है उसके लिए छोटे छोटे वही सारे पार्ट बनते हैं। तो ऑटोमोबाइल के बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, तो जमना मोटो उन पार्ट्स के अंदर डील करती है। आप देख सकते हैं इस तरह के सॉकर्स के अंदर भी डील करती है। कई तरह की स्प्रिंग्स होती हैं, स्प्रिंग हो गई, सॉकर्स के नीचे की स्प्रिंग हो गई, इस तरह के उसमें भी ये लोग काम करते हैं। तो बेसिकली मोटा मोटा ये लोग इनका इस तरह का प्रोडक्शन का काम है। तो चलिए चलते हैं इसका Quarter3 का रिजल्ट कैसा है उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए आज ही इसका Quarter3 का रिजल्ट आया था 3 बजे के आसपास, जब मार्केट बंद होने की क्लोजिंग तीन बज के पंद्रह मिनट के आसपास। तो ये आउटकम निकल के आया तो चार जनवरी चार फरवरी 2022। तो ये देखिए इस बोर्ड मीटिंग में कुछ अपडेट तो आई नहीं, जैसे कोई डिविडेंड डील तो आई नहीं है। तो चलिए चलते सब Quarter3 का रिजल्ट समझते हैं कैसा रहा। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। तो देखिए टोटल इनकी अर्निंग्स है वो लैक्स के अंदर है। ये ओवरव्यू है, कोई फाइनल ये डीप एनालाइजर नहीं है, ओवरव्यू। यहाँ से ट्रेडिंग सेशन कैसा रहेगा उसके ऊपर हम लोग बात करते हैं, क्योंकि हम लोग शॉर्ट टर्म की ट्रेडिंग लेते हैं 10 से 15 दिन के या एक हफ्ते के या 3 से 4 दिन के लिए, उसके बाद हम अदर कॉल में चले जाते हैं। तो चलिए बात करते हैं इस वक्त टोटल अर्निंग कितनी हुई है इस क्वार्टर में। तो इस क्वार्टर में टोटल अर्निंग हुई है 44,535 लैक्स की, और लास्ट क्वार्टर में थी अर्निंग 35,408 लाख की, और लास्ट ईयर थी 34,467 लाख की। तो आप देखेंगे ईयर ईयर क्वार्टर क्वार्टर में अर्निंग्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंशियल देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं यानी पैंतीस सीधा पैंतीस पैंतीस हज़ार से बढ़ के चौवालीस हज़ार साढ़े चौवालीस हो गया, साढ़े चौंतीस से बढ़ के सीधा साढ़े चार चौवालीस लाख हो गया। तो आप देख सकते हैं तो पूरा 150 लैक्स का डिफरेंशियल देखने को मिल रहा है। और क्वार्टर क्वार्टर वाई पूरा मोटा मोटा आपको 1000 यानी कि आप देख सकते हैं पूरा 10,000 का डिफरेंशियल देखने को मिल रहा है। 35,000 से सीधा बढ़ के 44,500 यानी मोटा मोटा 15% डिफरेंशियल आपको मोटा मोटा यहीं पे नज़र आ रहा है। कितनी बड़ी सेल में ग्रोथ देखने को मिली है। आप साथ ही साथ इसका देखेंगे, हम इसका एक्सपेंस की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में उनका एक्सपेंस हुआ है 38,538, लास्ट क्वार्टर में 30,747 था, आ, लास्ट ईयर 29,228 लाख का। तो आप देखेंगे ईयर व क्वार्टर क्वार्टर भी एक्सपेंस में बढ़त देखने को मिली है। अब इसका ऑपरेशन प्रॉफिट की बात करेंगे, इस क्वार्टर में ऑपरेशन प्रॉफिट कितना है, तो इस क्वार्टर में इसको ऑपरेशन प्रॉफिट आया है छः हज़ार छः हज़ार इकतीस लाख का, लास्ट क्वार्टर में था 4,660 लाख का, लास्ट ईयर था 5,238 लाख का। तो ये भी क्वार्टर क्वार्टर भी एक्सपेंस में बढ़त देखने को मिल रही है, तो ये भी बहुत अच्छा इंडिकेशन है। तो चलिए अब इसके नेट प्रॉफिट की बात करते हैं। तो इस प्रॉफ-, इस क्वार्टर में इसको नेट प्रॉफिट आया है तीन हज़ार सात सौ उनतालीस लाख का, तीन हज़ार सात सौ उनतालीस लाख का लास्ट ईयर में था, दो हज़ार सात सौ छः लाख का लास्ट ईयर तीन हज़ार सात सौ, तीन हज़ार पाँच लाख का था। तो आप देखेंगे ईयर बाय भी अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली हमें, क्वार्टर क्वार्टर बाय भी पूरा एक हज़ार लाख का डिफरेंशियल देखने वाला ऑपरेशन नेट प्रॉफिट में, ऑपरेशन प्रॉफिट में भी और सेल में तो बहुत बड़ा डिफरेंशियल देखने को हमें मिल रहा है year year by quarter quarter by भी। अब इसके ईपीएस की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में ईपीएस आया zero point ninety four, last quarter में ईपीएस था जीरो पॉइंट सिक्सटी एट और लास्ट ईयर था जीरो पॉइंट सेवेंटी सिक्स। तो देखेंगे आपको ईयर ईयर क्वार्टर क्वार्टर में भी ईपीएस में अच्छी खासी बढ़त देखने को मिल रही है। तो मॉरल द स्टोरी है कि जिसको Quarter3 का रिजल्ट है वो अल्टीमेट देखने को मिल रहा है और रिजल्ट का रिजल्ट का ओवरव्यू बहुत अच्छा है, यानी रिजल्ट का आउटकम बहुत अच्छा निकल के आया, जिस वजह से शेयर में तेज़ी भी देखने को मिलेगी और कल के दिन भी इसमें तेज़ी देखने को मिलेगी। अब इसके अंदर और कुछ तो है नहीं ज़्यादा एक्सप्लेन करने के बाद, रिजल्ट अच्छा। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने एक सिंपल चार्ट, इन्होंने सिंपल शीट अपलोड करी है जिसमें कि नेट सेल के अंदर दिखाया इन्होंने चार चार सौ पैंतालीस करोड़ की इनकी नेट सेल हुई है। तो छब्बीस परसेंट क्वार्टर क्वार्टर बाई यहाँ पे और तीस परसेंट ईयर ईयर भाई। इबीटा भी इनका बढ़ के आया इस क्वार्टर में, उनतीस परसेंट इबीटा बढ़ा क्वार्टर क्वार्टर बाई और पंद्रह परसेंट ईयर ईयर बाई। और पीबीटी बढ़ा इनका देखिए उनतालीस परसेंट क्वार्टर क्वार्टर बाई और तेईस परसेंट ईयर ईयर बाई, ठीक है ना। पैट भी इनका बढ़ा देखिए अड़तीस परसेंट क्वार्टर क्वार्टर बाई और चौबीस परसेंट ईयर ईयर। तो बहुत अच्छा डिफरेंशियल देखने को मिल रहा है हमारे को। इस क्वार्टर का रिजल्ट बहुत अच्छा देखा है इन लोगों ने, बहुत एक्सप्लेन करा, बहुत डीप एनालाइज करा कि कोई भी बंदा सिंपल व्यक्ति इसको भी एनालाइज करेगा तो भी एकदम तरीके से इसे एनालाइज कर सकता है। बाकी जमुना क्वार्टर का जो रिजल्ट है बहुत अल्टीमेट देखने को मिला, रिजल्ट का इंपैक्ट, रिजल्ट आपने दिखा दिया मैंने आपको, सेल में भी इन्होंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया कि हमने कितना अर्निंग किया, कैसे किया, और बाकी आउटकम भी बहुत ज़बरदस्त निकला। सेल में तो बहुत बड़ा इजाफा और जो प्रॉफिट निकल के आया बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट है। तो चलिए चलते हैं इसका आज देखें इसका आज का ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा वो देखते हैं। तो यही होता है भाई, शेयर के अंदर मूवमेंट देखना होता है सही समय पर, रिजल्ट का इम्पैक्ट देखना होता है। जैसे कि अभी मैंने एफएसएल के बारे में बताया था आपको, तो एफएसएल के अंदर देखिए अच्छे शेयर गिरते हुए हमें लेना चाहिए। एफएसएल का रिजल्ट काफ़ी ख़राब नहीं है, जितना हम लोग सोचे उससे ज़्यादा ख़राब नहीं है, बस मिला जुला रिजल्ट है उसका। देखिए आज के दिन ये साढ़े चार परसेंट तेज़ी के साथ ये बंद हुआ। ओपन होता है एक सौ चार रुपये पैंतालीस पैसे पे, हाई मारा एक सौ नौ रुपये पैंतीस पैसे का, लो मारा एक सौ तीन रुपये सत्तर पैसे का, फिफ्टी टू हाई का एक सौ पच्चीस रुपये, फिफ्टी टू लो है साठ रुपये पचासी पैसे का। पाँच दिन के अंदर से दो परसेंट रिटर्न दिया हमारे को पॉजिटिव में, वन मंथ के अंदर सोलह परसेंट छः परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, सिक्स मंथ के अंदर पच्चीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, ईयर टू डेट के अंदर चार परसेंट साढ़े चार परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। तो जमुना ऑटो इंडस्ट्री का रिजल्ट भी अच्छा और शेयर अच्छे साथ ट्रेड भी कर रहा है और आज के दिन शेयर ने जो तेज़ी दिखाई है वो भी लाजवाब है और आगे कितनी रहने वाली तेज़ी वो भी देखते हैं। ये देखेंगे आज आज ये ओपन ही चार रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, एक सौ छः के आसपास गया, बट जैसे तीन बजे के आसपास तीन दस पे जैसे रिजल्ट आउटकम निकल के आया तो इसमें देखेंगे आप तो 108 109 तक भी मार्केट आ चुका था और 108 पे साढ़े चार परसेंट की तेज़ी के साथ ये बंद भी हुआ। तो देखते हैं अब इसका मार्केट कैप आज की डेट में कितना हो गया। अब इसका मार्केट कैप हो गया चार हज़ार दो सौ चौदह करोड़ रुपये का, स्टॉक पी चौंतीस का हो गया, स्टॉक आर ओ सी इसका सत्रह पॉइंट तीन परसेंट हो गया, बुक वैल्यू इसके पंद्रह पॉइंट दो पैसे की है और रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका है तेरह पॉइंट फोर परसेंट का। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया जीरो पॉइंट सेवेंटी टू परसेंट का और फेस वैल्यू इसकी एक रुपये की है। अब इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। देखिए कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा खत्म किया, कंपनी ने अपना कर्जा कम किया है, कंपनी क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे थे, कंपनी डिविडेंड मेंटेन रखा thirty three point ninety two percent के हिसाब से कंपनी ने अपना डिविडेंड भी मेंटेन रखा अभी तक। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे, प्रमोटर की होल्डिंग सेम है इस क्वार्टर में फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट और एफ I S की होल्डिंग इस क्वार्टर में घटी थी कि लास्ट क्वार्टर में एफ I S की होल्डिंग सेवन पॉइंट थर्टी सिक्स थी, वो घट के हुई है सिक्स पॉइंट सेवेंटी सेवेंटी। और डी I S की होल्डिंग देखिए लास्ट क्वार्टर में इलेवन पॉइंट फिफ्टी सिक्स थी, वो बढ़ के हुई है ट्वेल्व पॉइंट एटी सेवन और पब्लिक की होल्डिंग इस क्वार्टर में तीस पॉइंट फोर्टी थ्री। तो ये भी बहुत अच्छा इंडिकेशन है कि डी I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। तो चलिए चार्ट पे यहाँ पे देखते हैं कितना सपोर्ट है, कितना ऊपर जाएगा। देखिए पहले भी मैंने इसमें कॉल दिया था जब भी अपने 110 के टारगेट हिट हुए थे, बट अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको मिलता है कल के दिन तो इसे डेफिनेटली बाय करिए। अगर आपको 110 में भी मिलता तो भी उसमें बाय कर लीजिए। मुझे लगता है अभी यहाँ से दमखम दिखाएगा तेजी, जो आज इनने इन्वर्टेड हैमर कैंडल बना के बंद हुआ है, तो ये कल या परसों थी एक हफ्ते के अंदर 120 125 भी मारेगा, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, इंपैक्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। तो जल्दी 120 तक के लेवल आपको दिखाएगा बहुत अच्छे रिजल्ट के साथ साथ। और चार्ट पे जो इंडिकेशन देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि चार्ट पे कैंडल पे सपोर्ट ले रहा है, इस कैंडल को जैसे अप ट्रेंड करेगा तो वैसे इसमें और तेज़ी देखने को मिलेगी। और देखिए एम एस सी डी पूरा क्रॉस मूविंग कर चुका है, आर एस आई भी अब हमारा 50 के आसपास जा चुका है। तो आपको क्या करना है, अगर मिलता है आपको गिरावट के अंदर तो गैप अप ओपनिंग होती है तो डेफिनेटली से बाय करिए। जल्दी एक सौ अपने 52 हाई तोड़ेगा, पहला टारगेट इसमें 120 का, दूसरा टारगेट 125 रुपये का। ये आपको 10 से 15 दिन में देखने को मिलेंगे, क्योंकि रिजल्ट बहुत अच्छे हैं और इंपैक्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। कल के दिन इसमें ट्रेडिंग बहुत अच्छी देखने को मिलेगी, कल से इसमें तेज़ी देखने को मिलेगी जमुना ऑटो जमुना मोटर्स में। तो आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.